नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ravi Mohan शर्मा और आप देख रहे हैं अनअकैडमी के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को। दोस्तों, अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म को शुरुआत करते हैं हम लोग। देखेंगे महामैराथन होती है सैटरडे को और इसके अलावा मंडे को क्विज होती है, फन फन फ्राइडे होता है, संडे को मॉक टेस्ट होता है। आगे बढ़ेंगे तो हम लोग देखेंगे टेस्ट सीरीज है जो कि BPSC 69th BPSC के लिए ये बनाया गया है <clears throat> test series. आगे देखेंगे लास्ट मिनट रिवीजन में 69 BPSC ने मात्र निन्यानवे रुपए में एक ऑफर निकाला है जो कि टेस्ट सीरीज के लेकर है। आगे देखेंगे नौ सौ उनचास रुपए में एमसीक्यूज का एक बैच निकाला है BPSC Prelims के लिए। फिर आगे देखेंगे चार सौ निन्यानवे में एक ड्राइवर बैच निकाला है बिहार टेक्निकल सर्विसेज के लिए और बिहार पुलिस कांस्टेबल के लिए एक बैच निकाला है जो कि नौ चार सौ निन्यानवे रुपए का है। आगे बढ़ेंगे हम लोग, कांस्टेबल का लाठीधारी बैच निकाला है एक, ठीक है, लाठीधारी कांस्टेबल का। इसमें बीपीएससी के सबसे टॉप एजुकेटर्स जो होंगे आप लोगों को शिक्षित करेंगे। आगे देखेंगे हम लोग 69th BPSC के लिए 22 अगस्त से एक बैच स्टार्ट हो चुका है, नौ सौ उनचास रुपए का है ऑफर है ये। आगे देखेंगे सूर्या बिहार सचिवालय का एक बैच स्टार्ट हो चुका है, इधर आमीन सेटलमेंट का एक बैच शुरू हो गया है सात सौ निन्यानवे और इधर ये है नौ सौ निन्यानवे का। बहुत मिनिमम फीस में अनअकैडमी आप लोगों को बेहतरीन गुणवत्ता शिक्षा दे रही है। फिर देखेंगे एक फाउंडेशन बैच निकाला है इंग्लिश मीडियम का। फिर देखेंगे सेवनटीन्थ बीपीएससी फाउंडेशन बैच निकाला है जो कि हिंदी प्लस इंग्लिश मीडियम होगा, दोनों हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों के बैच बनाई है। बीपीएससी ने एक और नौ सौ उनचास रुपए का ऑफर प्राइस निकाला है। ये अनअकैडमी का एप्लीकेशन है जो कि आप लोगों को इंस्टॉल करना है और धीरे धीरे इसको प्रोसेस करना है। ये कुछ मेरे बारे में है दोस्त, Ravi Mohan शर्मा, और ये मेरे कुछ एक परिचय भी है और ये यहाँ पर आप लोगों को मेरा एक बारे में अचीवमेंट्स भी मिल जाएंगे और एक्सपीरियंस भी मिल जाएगा, यानी कि सब कुछ आप लोगों को इसमें दिख जाएगा कि भाई मेरी क्या क्वालिफिकेशंस हैं, क्या एक्सपीरियंस है और क्या इसके अचीवमेंट्स रहे हैं। ये मेरे बारे में थोड़ा सा जानकारी है, ठीक है, आप लोग देख लीजिएगा। पहले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। भारत में जीएसटी किस वर्ष लागू किया गया था, प्रश्न पूछा गया है। आज हम लोग पांच प्रश्न पढ़ने जा रहे हैं, पांच प्रश्नों की श्रृंखला है। भारत में जीएसटी किस वर्ष लागू किया गया था, तो ये किया गया था एक जुलाई 2017 को। ध्यान दीजिएगा, एक जुलाई 2017 को जीएसटी लागू किया गया था। लेकिन इससे पहले मैं बात करूं, 29 मार्च 2017 को ये लोकसभा में पारित होता है।
6 अप्रैल 2017 को ये राज्यसभा में पारित होता है। इसके अलावा लोकसभा और राज्यसभा में पारित होने के बाद ये राष्ट्रपति के पास जाता है और राष्ट्रपति के पास ये क्या बन जाता है, कानून बन जाता है। इसको देखेंगे हम, इसको गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स कहते हैं, goods and services tax GST. यदि मैं बात करूं जीएसटी अपनाने वाला पहला राज्य, तो जीएसटी अपनाने वाला पहला राज्य था असम। असम ने सबसे पहले जीएसटी को अपनाया था। किसने अपनाया था? असम ने। वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी, इसको तीन भागों में बांटा गया है। सेंट्रल जीएसटी यानी कि केंद्रीय जीएसटी, राज्य जीएसटी यानी कि एसजीएसटी और आईजीएसटी यानी कि दोहरी जीएसटी, यानी कि ये केंद्र और राज्य के द्वारा लगाया जाता है, ये राज्य को दिया जाने वाला कर है और ये केंद्र को दिया जाने वाला कर है। इस तरीके से हम लोगों ने एक इस प्रश्न के बारे में जाना। आगे बढ़ते हैं, गांधी शांति पुरस्कार महात्मा गांधी की किस जयंती पर स्थापित किया गया था? प्रश्न पूछा जा रहा है गांधी शांति पुरस्कार। गांधी शांति पुरस्कार महात्मा गांधी की किस पुण्यतिथि पर शुरू किया गया था? तो मैं बता देता हूं, ये एक महात्मा गांधी की 125वीं जयंती थी, 125वीं जयंती जो कि उन्नीस सौ पंचानवे में मनाई गई थी। इस दिन क्या किया गया था? गांधी शांति पुरस्कार की घोषणा की गई थी कि आज से हम लोग गांधी शांति पुरस्कार को देंगे। इसकी एक करोड़ की राशि इसमें दी जाती है। कितने करोड़ की? एक करोड़ की धनराशि दी जाती है इसमें। हाल ही में यह पुरस्कार 2023 की बात करूंगा तो ये दिया गया है गीता प्रेस गोरखपुर को। गीता प्रेस गोरखपुर को। गीता प्रेस गोरखपुर एक संस्था है जो कि दो रुपए से एक रुपए से दो रुपए के बीच में एक गीता की पुस्तकों का क्या करता है, प्रिंटिंग का कार्य करता है और घर घर भिजवाता है। तो ये बात हो रही किसकी? गीता प्रेस गोरखपुर की। हालांकि गीता प्रेस गोरखपुर ने पुरस्कार राशि लेने से मना कर दिया था। ये इसकी थोड़ी सी विशेषताएं हैं, अपने कुछ मूल्य और अपने कुछ सिद्धांत होते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। ब्रह्मपुत्र नदी को भारत के निम्नलिखित में से किस पड़ोसी देश में त्यांगपो के नाम से जाना जाता है? या इसको बोलेंगे त्यांगपो या यांगपो नदी के नाम से जाना जाता है। ये जाना जाता है तिब्बत में। कहां पे जाना जाता है? तिब्बत में। इसके बारे में यदि हम लोग चर्चा करते हैं, ब्रह्मपुत्र नदी तीन देशों चीन, भारत और बांग्लादेश से प्रवाहित होकर के गुजरती है। कितने देश? चीन, भारत और बांग्लादेश, इन तीनों देशों से होकर के ये गुजरती है। इसके अलावा देखेंगे ब्रह्मपुत्र नदी को चार अलग अलग नामों के जान, से जाना जाता है।
चीन के पठार पर, तिब्बत के पठार में, चीन के तिब्बत के पठार में से सांगपो नदी के नाम से जाना जाता है। अरुणाचल प्रदेश में से दिहांग नदी के नाम से जाना जाता है। ब्रह्मपुत्र नदी जाना जाता है इसको असम में, ध्यान रखिएगा, और बांग्लादेश में इसको जमुना के नाम से जाना जाता है। ये किसकी बात हो रही है? ये बात हो रही है ब्रह्मपुत्र नदी की। ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी जो कि चीन में के तिब्बत में सांगपो के नाम से, अरुणाचल प्रदेश में दिहांग के नाम से और असम में ब्रह्मपुत्र के नाम से एवं बांग्लादेश में किस नाम से जानी जाती है? तो वो जानी जाती है भाई जमुना नदी के नाम से। फिर आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न कहता है, किसने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान प्रसिद्ध दिल्ली चलो नारा दिया था? प्रश्न पूछा जा रहा है, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? ये दिया था सुभाष चंद्र बोस ने। किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने। ठीक है, सुभाष चंद्र बोस ने ये नारा 1942 में, 1942 में दिया था। ठीक है, दिल्ली से यह नारा दिया गया था और दिल्ली चलो का नारा ये दिया गया था। यदि हम लोग बात करते हैं दिल्ली चलो के नारे की, तो दिल्ली चलो का नारा ये भी देते हैं सुभाष चंद्र बोस। इसके अलावा सुभाष चंद्र बोस ने दो नारे और दिए हैं, कौन कौन से? तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, इसके अलावा जय हिंद। ये तीन नारे सुभाष चंद्र बोस के बहुत प्रसिद्ध हैं, बहुत फेमस है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कहता है, निम्नलिखित में से किसे ब्रिटिश सरकार द्वारा नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया गया था? नाइटहुड की बात हो रही है मेरे बच्चे, नाइटहुड की उपाधि से किसे सम्मानित किया गया था? ए ऑप्शन है महात्मा गांधी, बी ऑप्शन है चंद्रशेखर, सुभाष चंद्र बोस और रविन्द्रनाथ टैगोर। इसका सही उत्तर हो जाएगा रविन्द्रनाथ टैगोर। रविन्द्रनाथ टैगोर को यह पुरस्कार मेरे बच्चे दिया गया था। और रविन्द्रनाथ टैगोर को यह पुरस्कार कब दिया गया था? तो यह दिया गया था 1915 में। ठीक है, नाइटहुड की उपाधि से इन्हें सम्मानित किया गया था। नाइटहुड की उपाधि इन्हें दी थी इंग्लैंड के राजा राजा जॉर्ज पंचम के द्वारा। किसके द्वारा? जॉर्ज पंचम के द्वारा यह उपाधि दी गई थी। लेकिन जैसे ही 1915 में ये उपाधि दी गई थी, 1919 में जैसे ही जलियांवाला बाग हत्याकांड होता है, जलियांवाला बाग हत्याकांड होगा, जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद इन्होंने इस नाइटहुड की उपाधि को वापस कर दिया अंग्रेजों को। क्यों? क्योंकि ये विरोध कर रहे थे इस बात का कि भाई इसी घृणित जो घटना हुई है, उससे इस उपाधि का कोई सम्मान नहीं रह जाता है। ये भी यहाँ पर भी इनके एथिक्स थे और इन्होंने क्या कर दिया मेरे बच्चे, यहाँ पर इन्होंने इस उपाधि को क्या कर दिया है, वापस कर दिया है। अर्थात 1915 में ये नाइटहुड की उपाधि मिली है और 1919 के बाद जब ये जलियांवाला बाग हत्याकांड हो गया है, इस उपाधि को क्या कर दिया गया है, वापस कर दिया गया है। ठीक है, तो ये तो रहे हमारे पांच प्रश्न। इन पांच प्रश्नों में हम लोगों ने जाना था कि क्या-क्या इसके फैक्ट्स हैं। इन पांच फैक्ट्स को तैयार करें। ये 69th BPSC के लिए और आने वाली बिहार की जितनी भी परीक्षा हैं या किसी भी स्टेट की जितनी भी परीक्षा हैं उन सभी के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट रहने वाली हैं। ये पांच प्रश्न डेली ऐसे पांच प्रश्न लेकर के मैं आया करूंगा और आप लोगों को बहुत अच्छे अच्छे प्रश्नों, बहुत अच्छे अच्छे फैक्टों से अवगत कराया करूंगा। ठीक है, इसी के साथ वाणी को विराम देता हूं। जय हिंद, जय भारत।